हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों को जल्द मिलेगी खुशखबरी, नियमित करने के लिए नीति बनाने पर विचार कर रही सरकार। हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों की तरफ से उनकी सेवा को नियमित करने के लिए लगातार मांग की जा रही है। कच्चे कर्मियों की सेवा नियमित करने की मांग को लेकर याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान हरियाणा के advocate general B R Mahajan ने हाई कोर्ट को कहा कि सरकार इस बारे में विचार कर रही है। फिलहाल इस मामले में अभी थोड़ी कानूनी बाधा है, जिस वजह से थोड़ा समय लग रहा है। एजी ने हाई कोर्ट से इस बारे में विस्तृत जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा है। नहीं मिल रहा समान वेतन। पानीपत नगर निगम में एक दशक से भी ज्यादा समय से सेवा दे रहे सफाई कर्मचारी कृष्णलाल व अन्य ने उन्हें नियमित करने के लिए हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। याचिका में बताया गया कि इतनी लंबी सेवा देने के बाद भी अभी तक उन्हें रेगुलर नहीं किया गया है। कॉन्ट्रैक्ट पर एक दशक से ज्यादा वक्त से सेवा देने से पहले वे पूर्ण रूप से कच्चे कर्मचारी के रूप में काम कर रहे थे। वह नियमित कर्मचारियों की तरह सभी तरह के कार्य को पूरा करते हैं, फिर भी उन्हें उनके बराबर वेतन व भत्ते नहीं दिए जा रहे। याचिकाओं की संख्या में लगातार हो रही है बढ़ोतरी। सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने देखा कि निरंतर नियमित करने की मांग को लेकर दाखिल होने वाली याचिकाओं की संख्या में वृद्धि हो रही है। सरकारी विभागों, बोर्ड और कारपोरेशन में कार्य कर रहे कच्चे कर्मचारी इस मांग को लेकर हाई कोर्ट जा रहे हैं। ऐसे में हाई कोर्ट ने पिछली सुनवाई पर हरियाणा सरकार को आदेश दिया था कि कर्मचारियों के लिए सहानुभूति रखते हुए हरियाणा सरकार इन्हें नियमित करने पर विचार करे। इससे पहले सरकार ने कच्चे कर्मियों को पक्का करने के लिए नीति बनाई थी, पर यह नीति हाई कोर्ट ने रद्द कर दी थी।